हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं हेल्थ अपडेट और मैं हूं आपके साथ गुंजन मित्तल। चलिए बिना देरी के नजर डालते हैं आज की हेल्थ से जुड़ी बड़ी खबरों पर। IIT Guwahati के शोधकर्ताओं का कमाल, चाय फैक्ट्री के कचरे से तैयार की दवा और food products. Indian Institute of Technology IIT Guwahati के शोधकर्ताओं ने चाय कारखाने के कचरे से दवा और FOOD PRODUCTS तैयार किए हैं। इस बात की जानकारी अधिकारियों द्वारा दी गई है। एक हालिया अध्ययन से पता चला है कि चाय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा खपत होने वाले पेय पदार्थों में से एक है। विश्व में चाय की खपत 6.3 मिलियन टन तक पहुंच गई है और 2025 तक इसके 7.4 मिलियन टन तक बढ़ने की उम्मीद है। IIT Guwahati के केमिकल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर मिहिर कुमार पुरकेत ने कहा है कि चाय की खपत में इस भारी वृद्धि से इंडस्ट्रियल टी वेस्टेज जनरेशन में वृद्धि हुई है, जिससे वैल्यूएबल एग्रीकल्चर रिसोर्सेज का उपयोग नहीं हो पा रहा है और पर्यावरण में गिरावट आ रही है। इसकी हाई लिग्निन और लो इनऑर्गेनिक कंटेंट के कारण चाय उद्योग के कचरे का कुशल उपयोग वैज्ञानिक रूप से उन्नत होने की मांग करता है। पुरकेत ने कहा है कि इन मुद्दों को संबोधित करने के लिए उनकी टीम ने वेरियस फार्मास्यूटिकल्स और FOOD PRODUCTS में चाय कारखाने के कचरे के वेरियस एप्लीकेशंस पर अत्याधुनिक शोध किया है। ये कार्बोनेशियस PHAMACEUTICAL मटेरियल्स एप्लीकेशंस आधारित वस्तुओं के व्यापक स्पेक्ट्रम का आधार बनती है। दिल्ली में 2 सप्ताह में डेंगू के मामलों में बढ़ोतरी, डॉक्टरों ने सतर्क रहने की की अपील। पिछले 2 हफ्तों से दिल्ली में डेंगू के मामले लगातार तेजी से बढ़ रहे हैं। देश की राजधानी के बड़े अस्पतालों का कहना है कि उनके पास बुखार के लगभग आधे मामले डेंगू के मामलों के रूप में सामने आ रहे हैं, जिनमें कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें तुरंत अस्पताल में भर्ती करना पड़ रहा है। दिल्ली में मई में 23 डेंगू के मामले, जून में 40 और जुलाई में 121 मामले दर्ज किए गए थे। 7 अगस्त को एक MCD report में कहा गया था कि महीने के पिछले सप्ताह में 105 नए मामले रिपोर्ट किए गए थे, लेकिन इसके बाद से कोई आधिकारिक आंकड़े जारी नहीं किए गए हैं। डॉक्टरों ने चेतावनी दी है कि डेंगू के मामले अगले कुछ दिनों में और बढ़ सकते हैं। बारिश और बाढ़ के कारण मच्छरों के पनपने के लिए अनुकूल परिस्थितियां बन रही हैं। उन्होंने लोगों से सावधानी बरतने और अपने घरों और आसपास के क्षेत्रों में पानी के जमा होने से बचने को भी अपील की है। HC ने MBBS कैंडिडेट्स को धोखा देने वाली दिल्ली के डॉक्टर को जमानत देने से किया इनकार। Madras high court ने एक डॉक्टर को अग्रिम जमानत देने से इनकार कर दिया है, जिसने 2 मेडिकल उम्मीदवारों को यूक्रेन मेडिकल कॉलेज में MBBS seats देने का वादा करके 15 लाख रुपए की धोखाधड़ी की थी। जस्टिस RMT Tikaraman ने बुधवार को कहा है कि अपराध की प्रकृति और गंभीरता को देखते हुए मैं याचिकाकर्ता को अग्रिम जमानत देने का इच्छुक नहीं हूं। अदालत ने दिल्ली के एक निजी अस्पताल में प्रैक्टिस करने वाले डॉक्टर जोईता आदित्य द्वारा दायर 2 जमानत याचिकाओं को खारिज करते हुए यह आदेश पारित किया है। अभियोजन पक्ष के अनुसार याचिकाकर्ता के माता पिता ने 2 मेडिकल उम्मीदवारों के माता पिता से संपर्क किया कि और कहा कि उनका बेटा यूक्रेन के कॉलेज में MBBS की पढ़ाई कर रहा है। उन्होंने 7,40,000 और 7,50,000 प्राप्त करने के बाद शिकायतकर्ताओं के बच्चों के लिए एक सीट सुरक्षित करने का वादा किया था। हालांकि जब शिकायतकर्ता के बच्चे यूक्रेन पहुंचे तो उन्हें बीए के समकक्ष लिटरेचर कोर्स में प्रवेश दिया गया। चूंकि जोयता दिया और उनके माता पिता ने पैसे वापस नहीं किए तो उन्होंने जिला अपराध शाखा इरोड से संपर्क किया और शिकायत दर्ज कराई। गिरफ्तारी की आशंका से याचिकाकर्ता ने वर्तमान याचिकाएं दायर की। जब याचिका सुनवाई के लिए आई तो उन्होंने कहा कि वर्तमान में वह दिल्ली में एक डॉक्टर के रूप में कार्य कर रहे थे और अपराध 2018 में हुआ था, जबकि एफआईआर 2019 में दर्ज की गई थी। दलीलों का विरोध करते हुए अभियोजन पक्ष ने अदालत को बताया कि याचिकाकर्ता जांच में सहयोग नहीं कर रहा है और उसने अपनी उपस्थिति के लिए समन का सम्मान नहीं किया है। दलीलें दर्ज करते हुए अदालत ने याचिकाएं खारिज कर दी हैं। गुड़गांव के अस्पताल में डॉक्टरों ने 17 साल के लड़के के चेस्ट से 1.9 किलोग्राम का ट्यूमर सफलतापूर्वक निकाला। गुरुग्राम में फोर्टिस मेमोरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट के डॉक्टरों ने 17 साल के लड़के की चेस्ट से करीब 2 किलोग्राम का ट्यूमर सफलतापूर्वक निकाला है। मरीज सक्षम चौहान ने गर्दन और सीने में दर्द की शिकायत की और बुखार से पीड़ित हो गए, जिसके बाद फोर्टिस गुरुग्राम के डॉक्टरों ने कई मेडिकल एग्जामिनेशन किए। शुरुआत में उन्हें संदेह था कि चौहान टाइफाइड बुखार से पीड़ित है, लेकिन एक सीटी स्कैन में ट्यूमर का पता चला। ट्यूमर को थाइमोलिपोमा कहा जाता है। डॉक्टर का कहना है कि ट्यूमर ने फेफड़ों और हृदय पर भारी मात्रा में दबाव डाला था, इसलिए अंग ठीक से काम नहीं कर पा रहे थे। इसके अलावा चौहान का वजन 30 किलोग्राम से भी कम था। फोर्टिस गुरुग्राम के कार्डियोथोरेसिस एंड वास्कुलर सर्जरी के डायरेक्टर और हेड डॉक्टर उद्गीब धीर के नेतृत्व में डॉक्टरों ने एक जटिल सर्जरी की और लड़के के चेस्ट कैविटी से थाइमोलिपोमा को सफलतापूर्वक हटा दिया। डॉक्टरों को सर्जरी करने में लगभग 3.5 घंटे लगे। सफल सर्जरी के 5 दिन बाद चौहान को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। डॉक्टर धीर ने कहा कि सर्जरी के बाद मरीज को कुछ सावधानियां बरतने के लिए कहा गया है, जिसमें भारी वजन उठाने और वजन खींचने से बचना शामिल है। उन्हें लंग्स की फिजियोथेरेपी कराने के लिए भी कहा गया है। nipah का Antiviral पहुंचा केरल। राज्य सरकार केरल में nipah के मामलों की पुष्टि के बाद कर्नाटक में दक्षिण कन्नड़ जिला प्रशासन ने जिले में अलर्ट जारी कर दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने पुलिस से जिले में प्रवेश करने वाले मालवाहक वाहनों की जांच के लिए सीमा बिंदुओं पर चेक पोस्ट खोलने को कहा है। पुलिस को केरल से राज्य में प्रवेश करने वाले फलों की जाँच करने का निर्देश दिया गया है। साथ ही जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर सुदर्शन ने मंगलुरु के 8 मेडिकल कॉलेजों को उन मरीजों की निगरानी में रखने के लिए कहा है जो उनके पास मस्तिष्क बुखार के संदिग्ध मामलों के साथ आते हैं। इसी के साथ बचाव के लिए कई कदम उठाए गए हैं। इसी के साथ ही केरल की स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने कहा है कि दिन में स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव एवं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के बीच बैठक हुई थी और अब मोनोक्लोनल एंटीबॉडी आ गई है। उन्होंने कहा कि आगे के कदम या कार्रवाई का फैसला विशेषज्ञ समिति द्वारा किया जाएगा। इससे पहले दिन में राज्य विधानसभा में मंत्री ने कहा कि कोझिकोड जिले में nipah के प्रकोप के बारे में आशंकित होने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन लोगों को अपनी दैनिक गतिविधियों के दौरान सावधानी बरतने की पूरी जरूरत है। उन्होंने विधानसभा में एक बयान में कहा, किसी भी आशंका की कोई जरूरत नहीं है, हम सब मिलकर सावधानी के साथ इस मुद्दे से निपट सकते हैं। आज हेल्थ अपडेट में फिलहाल इतना ही। आप देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TV9 Bharatvarsh.